तो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल DSL MECH में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे BARC की। BARC की जैसे कि अभी आप सभी लोग वेट कर रहे थे कि कैट वन का रिजल्ट कब आएगा, टेक्निकल ऑफिसर का रिजल्ट कब आएगा, तो BARC ने टेक्निकल ऑफिसर और कैटेगरी वन का रिजल्ट रिलीज़ कर दिया गया है। तो उन लोगों की ज्वाइनिंग का वीडियो भी हम बताएंगे कि कब तक ज्वाइनिंग होगी और कब तक आपका मेडिकल वगैरह हो जाएगा। तो ये सब छोड़िए, अब हम आज के वीडियो में बात करेंगे स्टिपेंडरी कैटेगरी टू वालों की बात करेंगे, जो कि खासकर iti स्टूडेंट्स की बात करेंगे, है ना। iti वालों का स्किल टेस्ट पेंडिंग है, तो स्किल टेस्ट उनका कब तक हो सकता है, है ना, तो देखेंगे, और कब तक ज्वाइनिंग मिल सकती है, कब तक आपके मतलब रिजल्ट आ सकता है, तो वो सभी जानकारी हम देखेंगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, है ना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, इससे ही हमारे चैनल पे अपडेट मिलते रहेंगे आपको और BARC से जुड़े सारे। जब तक आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है, जैसे मेडिकल किसे क्या होता है, है ना, और ज्वाइनिंग रिजल्ट आने के बाद क्या करना रहता है, ये सारी जानकारी के वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, है ना। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग आ, का डाउट है, एक ही है, क्वेश्चन यही है कि सर हमारा ये सब कैट वन का रिजल्ट आ गया है, टेक्निकल ऑफिसर का रिजल्ट आ गया और सेम एडवर्टाइजमेंट नंबर, मतलब सेम नोटिफिकेशन है, सेम वैकेंसी है, बट हमारा अभी तक स्किल टेस्ट नहीं हुआ है, है ना। तो मैं आपको बता दूं, जैसे कि प्लांट ऑपरेटर और लेब असिस्टेंट यानी कि ट्वेल्थ वालों का इन्होंने स्किल टेस्ट भी करा लिया है, है ना। और बस आप लोगों का iti और iti वालों का कुछ ट्रेडों का स्किल टेस्ट करा लिया है, ठीक है। तो बाकी के जो मेन स्ट्रीम के ट्रेड है, जैसे फिटर हो गया, इलेक्ट्रिशियन हो गया, मोटर मैकेनिक हो गया, डीजल मैकेनिक हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक हो गया, तो इन लोगों के ट्रेड ट्रेडों का स्किल टेस्ट अभी बाकी है। तो ये कब तक होगा? तो ये देखिए, मैं बता दूँ कि आपका स्किल ये किट वन की ज्वाइनिंग मतलब अभी सितंबर तक होगी, तो आपको भी सितंबर में स्किल टेस्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। सितंबर में होने के पूरे चांसेस है कि आपका सितंबर में स्किल टेस्ट हो जाए, क्योंकि सितंबर में आपका स्किल टेस्ट होगा तो आपकी ज्वाइनिंग होना ज्वाइनिंग नवंबर में होने के चांसेस है, ठीक है। तो नवंबर में आपकी ज्वाइनिंग होगी तो उसके अनुसार आपको सितंबर में स्किल टेस्ट करा लिया जाएगा। स्किल टेस्ट कराने के बाद फिर आपका सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में ज्वाइनिंग कराना, तो ये आपकी जो भी रिक्रूटमेंट है, है ना, कैटेगरी टू वालों की, शायद दो हिस्सों में आपको ज्वाइन कराया जाए, या तो एक बैच को नवंबर में भी कराया जा सकता है, है ना, या तो सभी को हो सकता है नवंबर तक, या तो फिर एक बैच को नवंबर और एक बैच को अगले साल के लिए, ठीक है।
जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि आपका ज्वाइनिंग नवंबर तक हो सकता है, है ना, दो बैचों में। तो जैसे कि पहला बैच जो भी रहेगा तो वो नवंबर में हो जाए, है ना, और जो दूसरा बैच है वो या तो जनवरी दूसरे साल तक जा सकता है 2025 तक, तो ऐसा हो सकता है। लेकिन ऐसा होने की पॉसिबिलिटी तो है, बट आप देख लीजिएगा, हो सकता है इसी साल आपको दोनों बैचों को ज्वाइन करा लिया जाए, क्योंकि आपकी रिक्रूटमेंट काफ़ी बड़ी है, लगभग तीन हज़ार कैंडिडेट्स रहेंगे जो भी कैटेगरी टू में है, है ना। तो इस वजह से थोड़ा डबल बैच हो जा रहा है, तो हो सकता है अगले साल आपको देखने को मिल सकता है दो बैच में। बाकी वो ट्राई करेंगे कि आपको एक ही बैच में लिया जाए। तो नवंबर तक आपका ज्वाइनिंग होने का चांसेस है, ठीक है, कैटेगरी टू वालों का। तो इसके अनुसार आप देख सकते हो कि आपका सितंबर में, अभी यदि अगस्त में रिजल्ट देंगे और ये अगस्त में यदि आपका शेड्यूल निकालेंगे, है ना, तो आपका डेफिनेटली सितंबर में स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। तो अगस्त तक आप वेट करिए, अगस्त तक आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा स्किल टेस्ट से रिलेटेड कि कब है आपका स्किल टेस्ट। बहुत ही जल्द आपको शेड्यूल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो देख ही सकते हो आपको स्किल टेस्ट की, इसलिए आप तैयारी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। जो भी ट्रेड बाकी हो, एमएमबी हो, इलेक्ट्रिशियन हो, फिटर हो, है ना, तो और बाकी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, है ना। फिटर वालों को थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है तो वो कर सकते हो, लेकिन अदर जो एग्ज़ाम चल रहे हैं अभी गवर्नमेंट के, जैसे हमारा रेलवे का, है ना, असिस्टेंट लोको पायलट हो गया, टेक्नीशियन हो गया, ग्रुप डी हो गया, तो इस चीज़ की भी तैयारी करते रहिए, इसको मत छोड़िए, ठीक है। बाई चांस आपका इधर नहीं होता है तो फिर आप क्या करेंगे, तो इससे अच्छा है कि आप दोनों की तैयारी करते रहिए। स्किल टेस्ट का उतना ज़्यादा वो नहीं रहता है, है ना। तो आपने iti की में किया होगा तो आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हो, लेकिन यदि करना है तो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत करके डेली इसकी स्किल टेस्ट की भी तैयारी करते रहिए और साथ में अपनी जो पढ़ाई है उसको नहीं छोड़िएगा, ठीक है। तो देख लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना। हमारे चैनल पे ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे, आपको जो भी हेल्प चाहिए कमेंट करिएगा, ठीक है। हम ट्राई करेंगे कि आपका रिप्लाई दिया जाए या उससे रिलेटेड वीडियो बनाया जाए, ठीक है। जैसे कि मेडिकल में क्या होता है, मेडिकल से रिलेटेड बहुत लोगों को डाउट होते हैं, है ना, सर ज्वाइनिंग के बाद रिजल्ट आने के बाद क्या-क्या करना रहता है, तो ये सब की जानकारी हमारे चैनल पे देख आप, आपको डे, डे पर डे आपको देखते को मिलेगी, है ना, देखने को मिलेगी। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और जो भी आपको डाउट लगता है तो कमेंट करिए हमें, हम आपकी हेल्प करेंगे, है ना, जो भी है। तो ये देख लीजिए, अब BARC Cat वन की ज्वाइनिंग तो सितंबर तक करा देगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा, ठीक है। आज वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, और इस जैसे कि प्लांट ऑपरेटर और लेब असिस्टेंट वालों के रिजल्ट कब तक आएगा तो वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो मिलते हैं, धन्यवाद।